Hello friends, welcome back to my channel mix creatives. Friends, मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ kanhaji ki dhoti. तो kanhaji के नाम लेने से पहले सबको ही बोलते हैं radhekrisna. तो कल मैंने राधे जी का जो है ये लहंगा बनाई थी सेम फैब्रिक पे। आज मैं kanhaji का धोती बनाऊंगी। कल आप अगर मेरे वीडियो मिस कर गए तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसके लिंक दे दूंगी, आप जरूर देख लीजिए। तो आइए आप धोती के बारे में बात करते हैं। ये जो है मैंने 7.5 इंच के स्क्वायर पीस ले लिए। यहाँ से भी 7.5 है, यहाँ से भी 7 पॉइंट, यहाँ से भी 7.5 और यहाँ से भी। तो एक चौकोन कपड़े ले लिए हैं धोती को बनाने के लिए। मैं आपको इस फैब्रिक में बताती हूँ हमारा धोती का पैटर्न जो है कैसे बनेगी। चौकोन पीस को हम इस तरह से ले लेंगे, ये देखिए इस तरह से हम अगर ट्रायंगल शेप में फोल्ड करेंगे तो ये जो हमारा बंद साइड आ रही है वो हमारा जो है धोती का लेंथ होगी, और यहाँ से जो है जो हम कमर लेते हैं वो उसकी लेंथ होगी। तो हमें सबसे पहले क्या करना है फ्रेंड्स, इस तरह से हमें देखिए पूरे ट्रायंगल शेप में जो है हमें फोल्ड कर लेना है। को यहाँ से दिखा रही हूँ, ऊपर की साइड से हमें थोड़ा सा यहाँ इस तरीका से देखिए मैं दिखा रही हूँ, इस तरह से आपको गोलाई के शेप देना है ताकि यहाँ से इस तरह से गोलाई का शेप हम दे देंगे इस तरह से। और नीचे से आपको क्या करना है, अगर आप इसे इसी तरह कोनी से रखना चाहते हो तो रख सकते हो, वरना आप थोड़ा सा यहाँ इस तरीका से राउंड शेप दे सकते हो। बट अब इसे हम कट नहीं करेंगे। सबसे पहले हमें क्या करना है, दोनों पीस को जो है अस्तर के साथ हम जोड़ेंगे, इस तरह से हम रखेंगे और इसके ऊपर जो है हम इस फैब्रिक को रखेंगे इस तरह से, और इस साइड और इस साइड को जो है हमें इस तरह से फोल्ड करके सिल लेना पड़ेगा। एक फोल्ड किए, वापस हमें फोल्ड करना है। देखिए इस तरह से हमें दोनों साइड को जो है फोल्ड करना है और दोनों साइड और बाकी जो दो साइड है वो हमें ओपन रखना है। तो पहले हम साइड को फोल्ड कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हम जो है इधर और इस साइड दोनों किनारे को जो है हमने सिल लिए हैं और यहाँ नॉर्मली हम अटैच कर लिए, लेकिन यहाँ फोल्ड नहीं किए। अब हमें इसे पहले हम जैसे फोल्ड किए थे, उस तरह से हमें फोल्ड करना है। देखिए कुछ इस तरह से हमने फोल्ड कर लिए ना, इसके बाद हमें इस गोलाई को कट देना है। तो ये गोलाई हम कितने में कट देंगे? इस गोलाई को आप वन एंड हाफ़ से लेके टू इंच तक का आप इस गोलाई को जो है मार्क कर सकते हो। तो मैं यहाँ टू इंच पे देखिए मार्क की हूँ, इसको हम अभी काट लेंगे। फ्रेंड्स, अब जो है आप चाहे तो इस जो हम जो जगह पे जो है सिलाई लगाए हैं फोल्ड करके, उस एरिया पे जो है आप कोई भी लेस का अटैच कर सकते हो। अगर आपको नहीं पसंद तो आप ऐसे ही छोड़ सकते हो। तो अब हम क्या करेंगे, देखिए इसको हम इस तरह से एक दूसरे के साथ जॉइंट कर लेंगे। थोड़ा सा गैप रखते हुए हमें जॉइंट करना है फ्रेंड्स, इतना हम छोड़ देंगे और ऊपर के हिस्से को हम जोड़ लेंगे। उससे पहले ये दोनों को वापस हम रखेंगे और इसके सेंटर पॉइंट निकाल के हमें कट लगाना है। देखिए हम इसको इस तरह से रखे, फोल्ड किए और फोल्ड करने के बाद यहाँ जो हमारा सेंटर पॉइंट आते हैं, यहाँ हम छोटा सा नॉच लगाएँगे। देखिए हमने नॉच लगा दिए हैं। अब हम इसे सबसे पहले जोड़ लेंगे, कुछ इस तरह से जोड़ेंगे हम। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमें जोड़ना है। देखिए फ्रेंड्स, हमने जैसे बोले हैं वैसे ही हमने थोड़ा सा जगह छोड़ के जो है जोड़ लिए। अब हमको प्लीट्स लेना है, तो प्लीट्स हम कैसे लेंगे फ्रेंड्स, देखिए इधर से हमें प्लीट्स लेना है इस तरह से, इस तरह से हम प्लीट्स लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमें किस तरह से प्लीट्स लगाना है। हम तीन प्लेट्स जो है इस तरफ इसके रुख रखे हैं और तीन प्लेट्स का रुख जो है इस तरफ। मिडिल पॉइंट आने के बाद वापस इसके रुख इस तरफ और इसके रुख इस तरफ करके जो है देखिए एक धोती वाला बहुत ही खूबसूरत सा जो है पैटर्न आ गया है। इस तरह से हमें सिल लेने के बाद इसमें हमें पट्टी देख लीजिएगा कि आपके kanhaji के कमर जो है इसके साथ मैच हो रहा कि नहीं, नहीं तो आप एक आध जो है प्लीट्स यहाँ और ऐड कर सकते हो। देखिए फ्रेंड्स, धोती हमारा इस तरह से बनने के बाद मैंने यहाँ एक जो है ऐसे पैच बनाए हैं जो धोती के सामने इस तरह से हमें लगाना है। एकदम सेंटर में जो हमारा सिलाई है, देखिए इस सेंटर में जो सिलाई है, वहाँ पर हम इसे लग के जो है इस तरह से लगा देंगे। ये थोड़ा सा मैं लंबा रखी, जो धोती का जो लेंथ है उससे थोड़ा सा लंबा रखी, ताकि उनके पैर इस तरह से जब आएँगे तो ये इधर इस तरफ़ इस ऐसे होके रहेगी। तो इसे हम इधर लगा लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने इसमें लगा दिए हैं। अब जो है हम सेम वही लेंगे जो गोटा पट्टी है, उसे हम यहाँ से थोड़ा सा एक्स्ट्रा छोड़ देंगे नॉट बांधने के लिए और इसे सेंटर से फोल्ड करके हमें यहाँ कमर की पट्टी जैसा जो है बना लेना है। देखिए कुछ इस तरह से। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से आएगी हमारा kanhaji का जो है धोती सिंपल तरीका से। और आप यहाँ देखिए एक्स्ट्रा हमने रखा है जो kanhaji के कमर में लगाने के बाद आप इसमें नॉट लगा सकते हो, या तो आप ये भी कर सकते हो, यहाँ से हल्का सा जो है आप एक आप स्टिच डाल सकते हो, जिससे आपका कमर भी kanhaji का एकदम फिट आए और ये बहुत ही अच्छे तरीका से इस तरह से स्टिफ होके रहे। देखिए फ्रेंड्स, हमारा kanhaji का जो है धोती बनके तैयार है। अब हम आपको बताएँगे उनके ऊपर जो है इस तरह से जो हम शॉल के तरह या angrakshak बोलते हैं वो बनाएँगे। सिंपल कुछ नहीं, इसके ऊपर हम अस्तर से जोड़ लेंगे और साइड में जो है कुछ लेसेस को लगा लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने जो इस तरह का जो है इनका जो है angrakshak जो है कुछ इस तरह से बनाए हैं। देखिए इसमें थोड़ा सा मैंने लेस जो है चौड़ा वाला लेस का जो इस्तेमाल किया। I hope कि मेरी kanhaji के जो धोती और उनके angrakshak जो है वो आपको पसंद आई होगी। पसंद आएगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मेरे वीडियो को लाइक करिए। कल एक नई वीडियो के साथ आपसे मिलूँगी, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।